How prosperity fuels dowry. अरे वाह, मजेदार एकदम। How prosperity fuels dowry, कैसे कैसे समाज के अंदर यदि आप पैसे वाले हो जाते हैं तो Dowry जो है आप ज्यादा लेने लगते हैं। How prosperity fuels dowry. A recent study has revealed that as prosperity and opportunities for men in India have improved, the demand for dowry has increased. चलिए चर्चा करते हैं इसके ऊपर। कितने लोग आईएएस बनने वाले हो? कितने लोगों को आईएएस बनने की इच्छा है? कितने लोग आईएएस बनने की इच्छा है? लड़कों की बात कर रहा हूं, लड़के तो दो ही दिख रहे हैं फिलहाल, करण और अभय। तो अभय आप जैसे ही आईएएस बन जाओगे ना तो आपकी बोली लगेगी मार्केट में, बिड एरर 404। तो क्या बनने की इच्छा है फिर? आईपीएस? अभय क्या बनने की इच्छा है, आईएएस की आईपीएस? जल्दी बताओ भाई, मेरे को सुबह पनवेल भी निकलना है, जल्दी। करण, अरे लिख दो यार, कितना वेट करवाओगे? हाँ ठीक है करण, ख्वाहिश, अच्छा ठीक है। आईएएस, जैसे ही करण आईएएस बनता है, आईएएस की इसकी बोली लगेगी, बिड लगेगी। बिड कैसे लगती है मैं बताता हूं। एक इंसान बोलेगा कि करण से मैं मेरी बेटी की शादी कराना चाहता हूं, ठीक है, करण, करण से मैं, करण से मैं मेरी बेटी की शादी कराना चाहता हूं, मैं 1 करोड़ रुपए और एक जी वैगन दूंगा, ठीक। ये, ये बोला एक्स ने। वाई बोले कि वाई ने सामने दूसरी बात रखी, वाई ने बोला कि 2 करोड़ एक जी वैगन प्लस एक फॉर्च्यूनर, ठीक है। फिर दूसरा आएगा एक और, जेड, जेड बोलेगा तीन करोड़, एक जी वैगन, दो बंगलो, दो प्लॉट। तो ये होती है बिडिंग, और ये हमारे समाज की वास्तविकता है कि यहां पे क्या किया जाता है, बिड किया जाता है कि इसका इसका स्टेटस इतना है तो इसको इतना। और मार्केट में सेट रेट है भाई साहब, जब ये लोग बैठ के बात करते हैं तो इनकी एक सेट रेट है मार्केट के अंदर। सेट रेट किस तरीके से है वो समझने की कोशिश करिए कि कोई आपको ये बोलेगा कि वो फलाना इंसान जो है वो क्लर्क लगा है, तो क्लर्क को तो मोटरसाइकिल दी जाती है भाई साहब, गाड़ी थोड़ी देनी होती है क्लर्क को, है? क्लर्क को मोटरसाइकिल दो, मोटरसाइकिल में निपटाओ, क्लर्क को गाड़ी नहीं देते, ठीक है। सब क्या बोलते हैं कि कल आपको जो है क्लर्क को तो सिर्फ मोटरसाइकिल दी जाती है, अगला क्या लग गया, इंस्पेक्टर लग गया, ओहो इंस्पेक्टर लग गया है तो स्विफ्ट तो देना बनता है, साथ में ग्यारह लाख रुपए तो बनते हैं अगले के, ठीक है। तो ऐसे आपकी बिडिंग होती है मार्केट के अंदर। तो जैसे जैसे स्टेटमेंट देखिए, prosperity and opportunities for man in India have improved the demand for dowry, ये उन्होंने स्टेटमेंट में लिखा है, ये स्टडी ने स्टेटमेंट में लिखा है, पर अपने आसपास आप इस चीज को देख पाओगे। एक बार समय ऐसा था कि जब मैं घूमने गया था तो वहां पे चाट की दुकान थी, चाट खा रहे रुके थे हम लोग, तो मैं थे और मेरे मामा थे, वहां पे दो लड़के झगड़ किस बात को लेके रहे थे वो सब बताता हूं आपको, और वो वो रियल घटना है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वो इस बात को लेके झगड़ रहे थे, पानी पूरी थे, पानी पूरी खाने के लिए रुके हुए, वो झगड़ रहे इस बात पे कि एक बोल रहा है तेरे को दहेज में साइकिल मिलेगी, दूसरा बोलता है साइकिल तो तुम जैसे भिकमंगों को मिलती है, हम जैसे लोगों को तो मोटरसाइकिल मिलेगी, ये तो तुम जैसे भिकमंगे होते हैं जिनको साइकिल देते हैं। ये ये मैं जेन्युइनली बता रहा हूं आपको, ये कन्वर्सेशन थी, and I felt so disgusted कि आज भी हमारे देश में इस तरीके की जो है बातचीत होती है। And this was openly discussed, this this thing was openly discussed. ये हमारे समाज की वास्तविकता है। तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया है, ये स्टेटमेंट तो स्टडी तो अभी आई है, पर आप देखिए आपके दिमाग में भी ऐसा कोई ना कोई इंसिडेंट होगा। I am hundred and ten percent sure कि आप सबके पास कोई ना कोई एक ऐसा इंसिडेंट होगा जो इससे मेल खाता है, ठीक है। आप चाहे माने ना माने, सबके पास ऐसा स्टेटमेंट है। की फाइंडिंग क्या कहती है, अब एक एक करके इसकी फाइंडिंग्स को देखते हैं। और मैं आपको ईमानदारी से ये चीज कह रहा हूं, मैं सोसाइटी इतनी बार पढ़ा है, मैं ईमानदारी से ये चीज आपको कह रहा हूं कि मैं हर एक चीज को आपको रियल लाइफ से कनेक्ट करके बताऊंगा, हर एक चीज को। देखते हैं कैसे। पहला, economic growth perpetuates and boost the practice of dowry. जो मैंने बताया बिडिंग सिस्टम, कि बिड किया जा रहा है। कितने लोगों ने अपने आसपास ये बिडिंग सिस्टम देखा है बताइए, कितने लोगों ने अपने आसपास ये बिडिंग सिस्टम देखा है? Tell me.
बाकी लोग लीव कर गए क्या? हाँ, देखा है कहीं ना कहीं। दूसरी, as man get better education and job the dowry amount increases. ये बात सत्य है कि जैसे जैसे एजुकेशन ज्यादा बेहतर होता जाता है वैसे वैसे Dowry का अमाउंट इंक्रीज होता जाता है। कि हमारा बेटा तो फलाना पड़ा हुआ है, पीएचडी किया हुआ है, प्रोफेसर लगा हुआ है, इतना तो बनता है, वो तो इतना दे रहे हैं, आप क्यों नहीं दे रहे। तो ये उनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ाता है एक तरीके से समाज के अंदर कि हमारा बेटा तो मतलब मालूम नहीं कोहिनूर का हीरा है कि तुम सभी कुछ उसको दे दो। तो ये बार्गेनिंग पावर इंक्रीज करता है। ये आपने देखा होगा। अगर रियल लाइफ में ये इंसिडेंट नहीं देखे तो मेरा मानना यह है कि थोड़ा सा सजग हो जाइए, आपको आसपास दिखेंगे। और अगर रियल लाइफ में नहीं भी देखें तो मूवीज में आपने जरूर देखे होंगे। फिर बात आती है dowry payment decreases as woman gets education. जी हाँ बिल्कुल, यहां पे क्या आता है, वुमन के पास अधिकार आते हैं, महिलाओं के पास अधिकार आते हैं। ये कुखल कौन है भाई साहब? कुखल। तो ये जो महिलाओं के पास एजुकेशन आता है उन्हें मालूम चलता है, ओ हो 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 हो, आर्टिकल 12 से 35 फंडामेंटल राइट्स मालूम ही नहीं था, है ना, प्रोहिबिशन ऑफ सेक्सुअल ऑफेंस, ओहो ये तो मालूम ही नहीं था, वर्क प्लेस में इतने राइट्स हैं मालूम ही नहीं था, मटरनिटी बेनिफिट है मालूम ही नहीं था। तो जैसे ही महिलाओं को एजुकेशन मिलने लगता है, वो सजग होने लगती है, उनके पास जानकारी होने लगती है, तो सामने वाले इंसान की बार्गेनिंग पावर डिक्रीज हो जाने लगती है, एक एक करके डिक्रीज होने लगती है, ठीक है, एक एक करके डिक्रीज होने लगती है। Promoting women education will and job will decrease dowry. सही बात है, वो क्यों सुनेगी आपकी बिना मतलब की। देखो एक चीज है कि जब या तो वो एजुकेटेड हो, वो एजुकेटेड भी नहीं है प्लस Job भी नहीं कर रही, so in that circumstances, in that circumstances होता क्या है कि वो आप पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो जाती है और इसमें मेल को जो है बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है इन जनरल सर्कमस्टेंसेस। ऐसा नहीं बोल रहा कि सारे मेल्स ऐसे होते हैं, इन जनरल सर्कमस्टेंसेस मैं बोल रहा हूँ। बहुत सारे मेल्स ऐसे भी होते हैं जो इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरह लेते हैं, विच इज गुड, बट बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो इसको बार्गेनिंग पावर की तरह इस्तेमाल करते हैं, एक्सप्लॉइटेशन की तरह इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि पढ़ी लिखी नहीं है, Job नहीं करती, तो एक काम करो उसके पिताजी को बोलो कि 5 लाख रुपए चाहिए, 10 लाख रुपए चाहिए, 25 लाख, 30 लाख, 50 लाख, करोड़ों के अंदर होती है साहब, करोड़ों के अंदर, ठीक है। फिर बात आती है family refusing to pay dowry may end up with lower quality grooms. जी हाँ, फिर घोड़े नहीं खच्चर मिलते <laughs> ठीक है, पार्डन माय वर्ड्स, बट ऐसा एक ट्रेंड है। ऐसा ट्रेंड क्यों है वो मैं बताता हूं। ऐसी एक और घटना घटी थी, वो घटना क्या थी, ठीक है, वो घटना क्या थी, वो घटना ये जानते हैं, वो घटना ऐसी थी कि एक मेरे दूर के कजिन अंकल थे, तो कजिन अंकल की जब शादी चल रही थी तो मैंने यही चीज बात छेड़ी, तब समझने वाले हो गए थे, तब ये मालूम था कि दहेज लेना अपराध है, दहेज देना अपराध है। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या आप दहेज के लिए मना नहीं करोगे, मतलब वो जो दादाजी थे उनसे बातचीत चल रही थी, तो मैंने ऐसा ही बोला। तो बोले देखो बेटा ऐसा है कि हमें लेना कुछ नहीं है, है ना, हमें कुछ नहीं लेना है। अब जब हमें कुछ लेना नहीं है तो इस चीज का हमें ध्यान देना है कि अगर हम उन्हें सामने से मना बोलेंगे तो उन्हें लगेगा कि तेरे चाचा में कोई कमी है, है ना, किसमें कमी है, तेरे चाचा में कोई कमी है। तो ये चीज यहाँ पे आपको ध्यान देने की जरूरत है कि एक पैटर्न ये भी है कि जब इंसान कोई सामने से ये बोलता है कि हमें नहीं चाहिए तो लोगों को शक भी पड़ने लगता है कि ऐसा तो क्या इसमें कोई कमी तो नहीं, कहीं ये दहेज लेने से मना कर रहा है, कहीं ठीक ठाक तो है, कोई शारीरिक दिक्कत तो नहीं, कुछ और परेशानी तो नहीं। तो ये चीजें जो है इसके अंदर परेशानी क्रिएट करते हैं। No correlation with caste, dowry का किसी भी तरीके से कास्ट से कोई भी रिलेशन नहीं है, किसी भी तरीके का कोई भी रिलेशन नहीं, चाहे वो लोअर कास्ट हो चाहे अपर कास्ट हो, जो भी कास्ट हो, वहां पे हर एक जगह आपको Dowry वाला सिस्टम देखने के लिए मिलेगा और बड़े हद तक देखने के लिए मिलेगा। सो ये बहुत बड़े लेवल पे आपको Dowry वाला सिस्टम देखने के लिए मिलेगा। ये की फाइंडिंग समझ आई, यस और नो? और ये आर्टिकल पे मैं मेन फोकस इसलिए कर रहा हूं क्योंकि this is a part of your general studies, Indian society, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अच्छा नो सर, चलिए ठीक है, आते हैं रीजन बिहाइंड Dowry. पहली चीज तो क्या है, पैट्रियार्कल सोसाइटी, पुरुष प्रधान सोसाइटी, समाज पुरुष प्रधान। यहाँ पे सबसे ज्यादा डिसीजन कौन लेता है? मैन। हर एक चीज में मैन। पैट्रियार्कल सोसाइटी हम किसे कहते हैं? What is the definition of patriarchal society? किसे कहेंगे आप पैट्रियार्कल सोसाइटी? वेरी गुड। देखो टेक्निकली जो यूज की जाती है वो ये यूज की जाती है कि ऐसी सोसाइटी जिसमें फैमिली का लीडर जो है वो फादर या फिर कोई भी मेल हो, उसे हम पैट्रियार्कल सोसाइटी कह सकते हैं। तो इंडिया के अंदर आप ये चीज देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे कि इंडिया एक पैट्रियार्कल सोसाइटी है? जी बिल्कुल। और ये एक कारण बनता है जब हायर स्टेटस दिया जाता है मैन को, तो उस हायर स्टेटस के साथ उसके पास बार्गेनिंग पावर आती है, डोमिनेंस आती है, और वो जब डोमिनेंस आती है उस डोमिनेंस के साथ ये सारी चीजें भी इंक्लूड हो जाती हैं। दूसरा इकोनॉमिक फैक्टर्स। इकोनॉमिक फैक्टर का समझने का पीछे रीजन समझिए कि ये जो Dowry का कॉन्सेप्ट ओरिजिनली अराइज हुआ, ये जब बताया जाता है कि माता सीता और श्री राम की शादी हुई थी, प्रभु राम की शादी हुई थी, तो उस समय पे जो माता सीता के पिताजी थे जनक, उन्होंने भी क्या दिया था, बहुत सारी Dowry दी थी, बहुत सारी इन द सेंस अच्छी दी थी एक Dowry। और उसके पीछे रीजन जब पूछा गया तो वो रीजन ये बताया गया कि शादी जो है एक संस्था है, उसके अंदर क्या है कि दो नव दंपति है ना, लड़का और लड़की साथ में आते हैं, शादी करते हैं और वो अपना एक नया घर बसाते हैं। तो जब वो अपना नया घर बसाते हैं तो उन्हें सपोर्ट की जरूरत होती है, अपने एक सपोर्ट सिस्टम की जरूरत होती है। और वो सपोर्ट सिस्टम कहां से मिलता है? मेल साइड से और फीमेल साइड से, दोनों साइड से मिलता है। और वो दोनों साइड से जब सारी चीजें साथ में जुड़ती हैं, वो अपने स्ट्रक्चर को आगे लेके जाते हैं, अपनी इस फैमिली को ग्रो करते हैं। बट इवेंचुअली जैसे जैसे समाज आगे बढ़ा, सारी चीजें दूषित होती चली गई और ये सारा बर्डन किसके ऊपर आ गया? फीमेल के ऊपर आ गया, ब्राइड के ऊपर आ गया। अगेन that bargaining वाला पार्ट जो मैंने आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस किया। फिर बात आती है social pressure and status. Social pressure ऐसा है कि वो अगले इंसान ने अगर पांच करोड़ दहेज दिया है ना, मैं दस करोड़ देके बताऊं। उसने दस करोड़ दिया है, मैं ग्यारह दूंगा। उसने ग्यारह दिया है, मैं ग्यारह करोड़ प्लस एक गाड़ी दूंगा महंगी वाली। तो ये है सोशल प्रेशर, समाज का दबाव। जब समाज आप पे इस तरीके का दबाव क्रिएट करता है तो वो इशू क्रिएट होता है, ठीक है। ये सामाजिक दबाव है जो आपको इन सारी चीजों के अंदर धकेलता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये एक कारण बन जाता है। जेंडर इनइक्वालिटी, अगर दोनों बराबर हों तो किसी तरीके का लेन देन ना हो, बराबरी का रिश्ता हो। पर हमारे यहाँ पे जब हम समाज की बात करते हैं तो जेंडर इक्वालिटी नहीं है। और एक ये कारण बन जाता है कि जब जेंडर इक्वालिटी नहीं है, दोनों बराबर नहीं है, एक का स्टेटस जानबूझ के इंफीरियर किया गया है और दूसरे का स्टेटस जानबूझ के सुपीरियर किया गया है, तो जब ये इंफीरियर सुपीरियर वाला सिस्टम होगा तो Dowry आपको वहां पे देखने के लिए मिलेगी, है कि नहीं। फिर बात आती है कल्चरल एंड ट्रेडिशनल बिलीफ। जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया माता सीता वाला एग्जाम्पल, प्रभु श्री राम वाला एग्जाम्पल। अब ये ट्रेडिशनल बिलीफ है हमारा कि ये हमारी एक प्रक्रिया है कि हमारे यहाँ पे ऐसा होता है। मामेरा, ठीक है, आपने देखा होगा जिसे नॉर्थ इंडिया में भात भी कहा जाता है, तो ये भी एक ट्रेडिशन है कि मामा भात लेके आएंगे, बहुत सारी चीजें साथ में लाएंगे। कई लोग ऐसा बताते हैं, कल्चरल बिलीफ में ऐसा बताते हैं कि पहले के समय में इस तरीके के मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं हुआ करते थे कि जब मन किया अपने मामा से मिलने चले गए, जब मन किया अपनी बुआ जी से मिलने चले गए, तो इस तरीके के सिस्टम नहीं हुआ करते थे, इस तरीके के मॉडर्न मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं हुआ करते थे। तो ऐसे समय में रिलेशंस को जोड़े रखने के लिए इस तरीके की जो है ये छोटी-छोटी रस्में अपनाई गई थी। तो ऑब्वियसली ये रस्में होनी चाहिए, ऐसा इनका मानना है, ये रस्में टूटनी नहीं चाहिए, तो ये एज it is रहनी चाहिए। फिर आती है fear of social stigma, fear of boycott. समाज में बहुत सारी चीजें तो हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि पहले से होती आई है, है ना। पानी पी लूं मैं दो मिनट, क्योंकि पहले से होती हुई आई है, वो सही है गलत, we don't think about this. उसे बंद होना चाहिए या उसे चलते रहना चाहिए, उसके बारे में भी हम नहीं सोचते। तो ये जो चीज है ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। Fear of social stigma, fear of boycott, कि बॉयकॉट कर दिया तो हम कहां जाएंगे, कि उसने तो दिया ही नहीं, उसने तो ये किया ही नहीं, तो ये बहुत जगह दिखा जाता है। लैक ऑफ लीगल एनफोर्समेंट, हमारे यहाँ पे एक दिक्कत यही है, देखो हमारे यहाँ पे पॉलिसीज बहुत खूबसूरत खूबसूरत बनी हुई है, लॉज बहुत अच्छे अच्छे बने हुए हैं, पर जो बनी हुई चीजें हैं बस अब अगर वो इंप्लीमेंट भी प्रॉपरली हो जाए, प्रॉपरली इंप्लीमेंट हो जाए तो हमें और किसी चीज की जरूरत नहीं। We do not want anything else. इतनी अच्छी पॉलिसीज हैं, इतनी अच्छी स्कीम्स हैं, इतने अच्छे लॉज हैं, अगर वो ढंग से इंप्लीमेंट हो जाए, we do not want anything else, right. Lack of education, education, lack of education क्यों कारण है Dowry का, उसे समझते हैं। क्योंकि जब तक मुझे ज्ञान नहीं होगा कि मेरे पास ये अधिकार हैं, मेरे यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन जैसा कुछ है, मेरे यहाँ पे पार्लियामेंट जैसा कुछ है, मेरे यहाँ पे जुडिशरी जैसा कुछ है, जब तक मुझे वो नॉलेज नहीं होगा, जब तक मुझे वो ज्ञान नहीं होगा, तब तक मैं किसी तरीके से कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। So education is the foundation. इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि पॉपुलेशन को ह्यूमन रिसोर्स बनाओ। जब पॉपुलेशन ह्यूमन रिसोर्स बनेगी तो ये सारी परेशानी रह जाएगी। लैक ऑफ अवेयरनेस, लोगों को बताना पड़ेगा कि साहब गलत है, this is not right, not at all, बिल्कुल गलत, तो वो चीजें हमें उन्हें बतानी पड़ेगी, है कि नहीं? यहां तक कोई डाउट इन सारी चीजों को समझने में? Financial burden on bride's family, मैं जब भी इंडिया के बारे में बता रहा होता हूं तो मैं इंडिया के बारे में ये चीज कहता हूं that Indian man is not a economic man, he is a social man. आप इस चीज के बारे में बताइए क्या समझे? Indian man man is not a economic man but social man. बताइए क्या समझे इस स्टेटमेंट का, एक्सप्लेन। इस स्टेटमेंट का अर्थ क्या समझे आप? इस स्टेटमेंट का अर्थ क्या समझे? That Indian man is a social man and not a economic man. Indian man is not a economic man but a social man. क्या समझे इसका अर्थ? कवि क्या कहना चाहता है यहां पे? वेरी क्लोज अब है। अभी इसी चीज को मैं थोड़ा सा डिटेल करता हूं। इकोनॉमिक मैन नफा और नुकसान देखता है, इकोनॉमिक मैन प्रॉफिट और लॉस देखता है, पर सोशल मैन वो नहीं देखता। इंडिया के अंदर पिता जो है वो छोटा सा स्कूटर चला रहा होगा पूरे जीवन भर, पर जब उसकी बेटी की शादी की बात आती है तो अचानक से मालूम नहीं कहां कहां से पैसे निकल के आ रहे हैं, अचानक से कहां कहां से पैसे निकल के आ रहे हैं। तो वो जो है वो सामाजिक तौर पे ज्यादा एक्टिव है। अभी आप ये देख लीजिए, आप जो धार्मिक तक मतलब किस्म के इंसान होते हैं वो समाज के लिए ज्यादा पैसे दे देंगे, भले चाहे पुरानी गाड़ी में घूम रहे हो, तो अपनी गाड़ी के अंदर नहीं वो इन्वेस्ट करेंगे, वो किसमें इन्वेस्ट करेंगे, अपनी समाज के अंदर इन्वेस्ट करेंगे। वैसे ही यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंडिया के अंदर जो पिता है वो पूरे जीवन भर भले ही गरीबी में काटेगा, पर जैसे ही उसकी बेटी की शादी होगी तो वो कहीं ना कहीं से पैसे जोड़ेगा, भले उसको बाद में चुकाने पड़े, गले तक उधारी में आ जाए, पर वो ये चीज करेगा। तो यहाँ पे आप फाइनेंशियल बर्डन देखिए कितना बढ़ जाता है। दोनों चीजों को कनेक्ट करिए, that Indian man is not a economic man, he is a social man. And the second thing, burden of dowry. तो जब दोनों चीजों को कनेक्ट करोगे तो आपको ये समझ आएगा। दूसरी चीज, आप वुमन को कमोडिटी की तरह ट्रीट कर रहे हो, you are treating woman like a commodity, you are exchanging it, and in another sense you are like treating it way worse than it. आप तो महिलाओं को उससे भी खराब तरीके से ट्रीट कर रहे हो। कमोडिटी में तो आप पैसे देते हो लेते हो, तो यहाँ तो आप उनको उनकी बेटी भी लेके आ रहे हो, प्लस उससे पैसे भी ले रहे हो। तो ये कहाँ की, ये कहाँ की सही बात हुई कि आपने शादी करी, आप उसकी बेटी लेके आ रहे हो और उसके, उससे ही पैसे ले रहे हो, तो ये तो कितना गलत है। ब्रेक डाउन ऑफ मैरिज, ठीक है, अब्यूज एंड डेथ। जा अपने पिताजी को बोले फ्रिज दे, फ्रिज भेजेंगे। जाओ अपने पिताजी को बोलो गाड़ी भेजें, जाओ अपने पिताजी को बोलो इतने लाख रुपए चाहिए, नया बिजनेस स्टार्ट करना है। क्यों? उसके पिताजी ने तेरे को जन्म दिया है जो तेरे लिए पैसे भेजेंगे वो, क्यों ऐसा? तो इस तरीके की चीज कहां ले जाती है? Breakdown of marriage, abuse, मारपीट होती है आए दिन। हमारे देश की बेटियों को जिंदा जला दिया जाता है आए दिन, आज के समय पे भी खबरें आती हैं। और इस तरीके का हमारा आज का समाज है। देखो डेथ, कुछ को तो जिंदा जला दिया जाता है, कुछ बेचारी खुद फांसी पे झूल जाती। फाइनेंशियल डिपेंडेंस, मेरी, मेरी हाथ जोड़ के दरख्वास्त है सभी, सभी माता पिता से कि जितने पैसे आप Dowry में देने वाले हो, आपने जोड़ रखे हो, उतना अपनी बेटी पे इन्वेस्ट करिए, उनको पढ़ाइए लिखाइए, एजुकेशन दीजिए, जितना ज्यादा एजुकेशन दे सकते हो। एंड this doesn't mean कि आप फॉर्मल एजुकेशन दे, इनफॉर्मल एजुकेशन दे। इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी अराइज होती है कि अगला एक ऐसे सुपीरियर स्टेटस के अंदर आ जाता है, ओ हो हो मैं तो राजा के बराबर हूं, तो ये जब वो सुपीरियर स्टेटस के अंदर आता है तो वो गलत चीज बन जाती है। हार्मफुल स्टीरियोटाइप्स, हार्मफुल स्टीरियोटाइप्स, मैंने वो कहानी सुनाई थी कि मैं पानी पूरी खाने रुका था, तब मेरे बाजू में क्या झगड़ रहे थे कि तुम जैसे भिखारियों को दी जाती है साइकिल, तो हम जैसे को तो क्या दिल मिलेगी, बाइक मिलेगी। This is harmful stereotype.
कि तुम जैसे भिखारियों को साइकिल मिलती है, हमारे जैसों को तो मोटरसाइकिल मिलती है। This is the harmful stereotype, बहुत ही गलत है ये चीज, ठीक है। यहां पे हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। तो इंपैक्ट मुझे लगता है समझ आया होगा, और इंपैक्ट की लिस्ट तो और लंबी हो सकती है, ठीक है। तो ये हमारा था आज का टॉपिक।